को इनके साथ?
देखिए, खुशी तो तभी बहुत हुई थी कि जब उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीतने के बाद ये कहा था कि मैं कुश्ती करने के टाइम में जब भी भी फ्री होता हूँ तो तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखता हूँ, तो ये बहुत मैं खुश हो गया।
ये बात सही है।
तभी मैं अमेरिका में था और मैंने सोचा था कि उनको हमारे शो पे इनवाइट करूँगा और हमारे सारे कलाकारों के साथ मिलवाऊंगा, क्योंकि जो शख्स हमारे शो को इतना प्यार करता है तो उसको सब कलाकारों से हमारे पूरी गोकुलधाम सोसाइटी में उसको मिलाना तो बनता है। तो मैं एक सही मौका ढूंढ रहा था, तो गणपति उत्सव में हमने उनको बुलाया और उनको कहा कि आप ही हमारी गणपति उत्सव की आज गोकुलधाम सोसाइटी में आरती करो, दर्शन करो, और वो सबसे मिल पाए। ये मुझे भी बहुत खुशी हुई। और मैंने कभी सोचा नहीं था कि हरियाणा के गांव में कुश्ती करने वाला एक लड़का जो तारक मेहता का उल्टा चश्मा देख के उसको उतनी खुशी मिलती होगी। इससे हमारा हौसला और बढ़ गया है और और भी हम लोग लोगों को हंसाएंगे और खुशी देंगे। Thank you अमन भाई, क्योंकि जब एक कलाकार को जब एक कोई सराहता है ना, जब बोलता है कि आपने हमें हंसाया, तो हमारा उत्साह और खुशी दुगनी हो जाती है।
हाँ हाँ, Thank you जी। मैं आप सबका करना चाहूँगा कि आप इतना बढ़िया काम करने लग रहे, पूरे देश ने हंसाने लग रहे हो, इस बत्ती और बढ़िया काम क्यों हो सका है देशवासियों खातर।
नहीं, पूरी मेरी टीम है, राइटर है, डायरेक्टर है, बड़े बड़े कलाकार है, जेठालाल है, भिड़े भाई है, पोपटलाल है, सब बड़े बड़े कलाकार है, सब लोग दिन रात मेहनत करते हैं।
हाँ हाँ जी, पूरी
और आप लोग कोई ऐसा बोल देते हो ना कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा देख के मैं बाद में वापस कुश्ती कर लेता था, जब मायूस हो जाता था, कुछ भी हो जाता था, मैं तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखता था। ये हमको बहुत सुकून मिला है।
अमन जी, क्या कब से आप तारक मेहता देखते आए हैं? क्योंकि आपने इंटरव्यू में कहा था जीतने के बाद कि हम मुझे तारक मेहता पसंद है, फ्री टाइम में मैं वो देखता हूँ, तो क्या कहना चाहेंगे जनता को?
मतलब मैं तारक मेहता तो मैं दो हज़ार पहले तो दो हज़ार उन्नीस से पहले मेरे पास फ़ोन अलाउड नहीं था। मैं दो हज़ार उन्नीस के बाद मेरे से फ़ोन दे दिया गया था, क्योंकि मैं कैंप में आना जाना रहता था भाई, कैंप का काम भी, नौकरी का, जॉब का भी काम था। तो फिर दो हज़ार उन्नीस के बाद मैं मतलब दिन में तो शुरू में तो काफ़ी काफ़ी एपिसोड देखता था, मतलब दस दस बारह बारह भी हो जाते थे पूरे दिन के, मतलब मज़ा आने लग गया था एक चीज़ देखने में।
अच्छा, अ, आपने जब मेडल जीता तो पूरा देश को बहुत प्राउड हुआ, वो पल कैसा था अगर जनता को बता सके एक बार, और क्या कहना चाहेंगे भारत के लोगों को?
बस वो पल तो जब मेडल लिया जब तो थोड़ी भाई उदासी थी, भाई गोल्ड क्यों नहीं आया, थोड़ी कमी रह गई। पर उसके बाद जो रूम में गया एक दिन, एक दो दिन के बाद तो ऐसा लगा भाई ब्रॉन्ज भी भाई बहुत मतलब भगवान के आशीर्वाद से मिल गया। और ऐसे तो कई बच्चे भी हैं जो मेरे से भी ज़्यादा मेहनत करते हैं, उनको रिजल्ट नहीं मिल पा रहा। तो बस यही सोच के करी थी भाई हमारी मेहनत हमें मतलब मेहनत करते हैं उनका रिजल्ट तो मिल रहा है, यही बहुत बड़ी बात है।
दो हज़ार अट्ठाईस एल ए ओलंपिक्स की तैयारी किस तरह से कर रहे हैं आप, क्या कहना चाहेंगे जनता को और यूथ को क्या मैसेज रहेगा आपका?
दो हज़ार अट्ठाईस की तैयारी तो जो इस ओलंपिक में कमी रही है वो मेन काम तो बस उन्हीं पर है, वे कमी दो हज़ार अट्ठाईस में ना रहे हैं।
उन्हीं पर ज़्यादा फोकस है।
जी, से क्या कहना चाहेंगे, Ganpati Bappa से क्या दुआएं कर रहे हैं इनके लिए और क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, जो हमें प्यार करता है तो हम तो उनको दुगना प्यार करते हैं। तो बस Ganpati Bappa और भगवान को प्रार्थना है कि उनके ऊपर हमेशा आशीर्वाद बनाए रखे और जो उनका सपना है गोल्ड जीतने का भारत देश की ओर से, वो साकार होगा। जो आदमी मेहनत करता है भगवान उसके साथ होता है।
आखिर में तारक मेहता के जो भी फैंस हैं लाखों करोड़ों, उनको क्या मैसेज रहेगा आपका?
तो आप अमन जी को पूछिए।
जी अमन जी,
बस मेरा तो यही मैसेज है कि कोई टेंशन की बात आए तो ज़िंदगी में तारक एक बार तारक मेहता चला लेना, एकदम सब टेंशन फ्री हो जाएगा।
Thank you.
अभी उन्होंने कह दिया, आप भी प्लीज़ कुछ कहना चाहेंगे आम जनता को?
बस मैं भी यही कहूँगा कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखते रहिए, हंसते रहिए। सोलह साल हो गए, अभी हम सत्रहवें साल में हैं और पूरी टीम मेहनत करती है। कुछ बदलाव हो जाते हैं शो के अंदर, बस आप उसको फिर भी आप इतना प्यार कर रहे हैं, वो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं जानता हूँ कि आपको पोपटलाल की शादी देखनी है, दया भाभी कब आएंगे वो देखना है, सब होगा। समय समय पर सब कुछ करूँगा। दर्शकों की भावना मैं समझता हूँ और आगे चल के आपकी हंसी को मैं कहीं पे अटकाऊंगा नहीं। आपकी हंसी और खुशी वो मेरे लिए एक ही लक्ष्य है। ऐसा इनका एक ही लक्ष्य है भारत देश के लिए गोल्ड लेके आना। मेरा भी एक ही लक्ष्य है कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा में सबको हंसाते रहूं, सबको खुश रखूं।
Thank you.